आज मैं एक कप मुरमुरे से कम तेल का इस्तेमाल करके और सुबह के जल्दबाजी में एकदम नया नाश्ता की रेसिपी लेकर के आई हूँ, जिसे आप चार से पाँच मिनट में बना सकते हैं और घर में सभी को बहुत ज़्यादा पसंद भी आएगी। तो इसके लिए हमें लेना है एक बाउल में पानी। अब हम एक छलनी रख देते हैं इसके ऊपर और एक कप लेना है मुरमुरा। अगर कटोरी से आप नापे तो एक कटोरी भरकर ले सकते हैं। आप अपने हिसाब से मुरमुरा ले सकते हैं। पानी में डाल देना है और अच्छे से इसे पानी में मिला देना है, क्योंकि मुरमुरा को अच्छा से फूलने के लिए छोड़ना है। आप डायरेक्ट पानी में भी डाल सकते हैं। अब इसे ढककर हम तीन से चार मिनट के लिए रख देंगे। तब तक इसके लिए हम टेस्टी सा चटनी बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा धनिया की पत्ती, थोड़ा सा पुदीने की पत्ती और तीन हरी मिर्च तीखा के लिए मैं डाल रही हूँ। गर्मियों में पुदीना की चटनी रहे या तो पुदीना की पत्ती का शरबत ज़रूर से पीना चाहिए और खाना चाहिए, क्योंकि पेट के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। साथ में डालेंगे इसमें मूंगफली का दाना। तो मैं भुना हुआ मूंगफली का दाना नहीं ली हूँ, कच्चा मूंगफली का दाना। थोड़ा सा नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और पानी डालकर इससे एकदम बारीक सा पीस लेंगे। तो हमारी चटनी एकदम चटपटा सा बनकर तैयार हो गई है। चटनी आप पतला या गाढ़ा आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। अब इसमें हम लगा देंगे तड़का। तो थोड़ा सा घी को अच्छे से गर्म कर लेंगे, राई डाल देंगे आधी छोटी चम्मच, थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल देंगे और इसमें दो सूखी लाल मिर्च डाल देंगे और तड़का लगा देंगे। तड़का लगाने से चटनी का जो टेस्ट है ना चार गुना बढ़ जाती है। इस चटनी को आप बिना तड़का लगाए भी खा सकते हैं। रोटी, पराठा, पूड़ी या तो आप पकौड़ी के साथ में, किसी के साथ में इसे खा सकते हैं। तीन से चार मिनट के बाद में आप देख सकते हैं कि ये जो मुरमुरा है एकदम पूरी तरह से फूल कर सॉफ्ट हो गई। पानी में से निकाल लेंगे और इसे एक ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे सभी मुरमुरा को। अब इसमें डालेंगे एक कप भर के सूजी। जिस कप से आप मुरमुरा लिए हैं उसी कप से सूजी डालना है। साथ में आधा कप दही लेंगे और इसी कप से आधा कप लेंगे पानी। सूजी अगर आप एक कप ले रहे हैं तो आधा कप दही डालिएगा और आधा कप पानी डालिएगा। मेजरमेंट एकदम सही रहेगी। अब इसे बारीक पीस कर तैयार कर लेना है और निकाल लेना है दूसरे बर्तन में। ये देखिए पेस्ट एकदम गाढ़ी है, बहुत ज़्यादा पतला और ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखना है।
तो ग्राइंडिंग जार में थोड़ा सा लगा हुआ है, उसको भी अच्छे से निकाल लेंगे। अब मैं दिखा रही हूँ आपको कलछुला की मदद से। तो देख सकते हैं गिराने पे एकदम गाढ़ा है और पलट कर एक लाइन खींचेंगे तो दोनों लाइन देख सकते हैं आपस में ज्वाइंट बिल्कुल भी नहीं हो रही है। तो इस तरह से पेस्ट को पीस कर तैयार करना है। अगर बहुत ज़्यादा गाढ़ा रहे तो थोड़ा सा पानी डालकर इसे आप मिला सकते हैं, या तो बहुत ज़्यादा पतला है तो आप इसमें थोड़ा सा सूजी और डाल सकते हैं। बस इसे ढककर हम रख देते हैं और इसके लिए हम मसाला तैयार करेंगे। तो एक पैन में रख दी हूँ गैस पे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो छोटी चम्मच तेल। जो भी तेल आप खाते हैं ले सकते हैं। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। जैसे तेल गर्म हो जाए आधी छोटी चम्मच डालेंगे इसमें राई, साथ में डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा। दोनों जैसे अच्छे से चटक जाए। अब इसमें थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल देना है और चलाते हुए इसे हल्का सा लाल कर लेना है। तो जलाना बिल्कुल भी नहीं है, हल्का सा लाल हो गई है। अब इसमें डालेंगे स्लाइसेस में कटी हुई प्याज। तो यहाँ पर मैं दो मीडियम साइज की प्याज को इसको मैंने पतला पतला स्लाइसेस में काट कर डाला है। प्याज को हल्का सा भून लेंगे, बहुत ज़्यादा इसको पकाना नहीं है, हल्का सा इसको भूनना है ताकि ये थोड़ा सा क्रंची रहे। अब इसमें कुछ मसाला डालेंगे, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच भुने हुआ जीरा का पाउडर, आधी छोटी चम्मच डालेंगे धनिया का पाउडर और तीखा के लिए डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर कुटी हुई। साथ में थोड़ा सा नमक डालेंगे, यानी स्वाद अनुसार डालेंगे। मीडियम लो टू फ्लेम पे मसाला को चलाते हुए भून लेंगे आधी मिनट तक। मसाला में से बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। अब चार से पांच आलू को मैं बॉयल करके उसको छील कर बड़े बड़े टुकड़ों में मैंने तोड़कर डाल दिया है। आलू को चलाते हुए भूनेंगे। जैसे आलू हल्का सा भून जाए अब आलू को मैश कर देंगे। आप चाहे तो कलछुला की मदद से या तो आप इस पाव भाजी मैशर से मैश कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा इसको बारीक नहीं करना है, हल्का सा दरदरा रखना है। आप चाहे तो बारीक बारीक हाथों से तोड़कर भी आलू को डाल सकते हैं। आलू को इस तरह से मैश करने के बाद में आधी मिनट तक चलाते हुए आलू का मसाला को और भून लेंगे। बहुत ही अच्छा टेस्ट आती है कम मसाला में, एकदम चटपटा सा बनती है ये मसाला। अब धनिया की पत्ती थोड़ा सा डालेंगे, मिक्स करेंगे और गैस को कर देंगे बंद। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल सकते हैं या बिना चाट मसाला का भी बना सकते हैं। ये आलू का मसाला बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट एकदम चटपटे बनते हैं। मसाला को हम निकालेंगे दूसरे बर्तन में और ये जो हमने पीस कर रखा था मुरमुरा, और ये भी अच्छा से सेट हो गई है। थोड़ा सा इसमें हम डाल देंगे बेकिंग पाउडर, बहुत ज़रा सा डालना है, चुटकी से आप दो चुटकी नाप कर डाल सकते हैं। थोड़ा सा नमक डालेंगे, अच्छा से मिला लेंगे। बेकिंग पाउडर की जगह पे आप थोड़ा सा इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
अच्छा से मिलाने के बाद में ये देखिए पेस्ट एकदम तैयार है बनाने के लिए। चलिए चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर मैं पेन ली हूँ बनाने के लिए। थोड़ा सा तेल डाल देंगे और पेन को अच्छा से गर्म कर लेंगे। तेल को पेन में अच्छा से ग्रीस कर देंगे और टिश्यू पेपर या कॉटन कपड़े से अच्छा से तेल को पोंछ देंगे। इस समय गैस को बंद कर देंगे। पेन की जगह आप नो स्टीम तावा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब थोड़ा सा हम कलौंजी डालेंगे। अब इसके ऊपर एक कलछुल भरकर पेस्ट को डालेंगे और अच्छा से फैला देंगे। जैसे हम डोसा बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से फैलाना है पेस्ट को। मोटा पतला आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। बस दो से तीन मिनट के बाद में जब नीचे अच्छा से सिक जाए, हल्का सा तेल डालेंगे, बस आधी छोटी चम्मच से थोड़ा सा कम डालेंगे और ब्रश से अच्छा से ऊपर भी फैला देंगे। अब इसके ऊपर आलू का मसाला रखेंगे बीच में और एक साइड से पकड़ेंगे और इसे ऊपर की तरफ इस तरह से फोल्ड करेंगे। दूसरे साइड भी पकड़ेंगे, उसको भी फोल्ड कर देंगे और चम्मच से इसको या कलछुला की मदद से इसको हल्का सा दबा देंगे, प्रेस करेंगे और दोनों साइड इस तरह से दबाते हुए फोल्ड करेंगे तो बहुत आसानी से फोल्ड हो जाती है। नीचे की तरफ हल्का सा इसको सेक लेंगे और लाल कर लेंगे। जैसे नीचे हल्का सा लाल हो जाए, ऊपर के साइड भी इसे पलट देना है और हल्का सा लाल कर देना है। तो उलटते पलटते दो मिनट तक इसे अच्छा से पका लेना है, निकाल लेना है। गैस को कर देना है बंद। इसी तरह से सभी नाश्ता को बना लेना है। तो लीजिए गर्मा गर्म नाश्ता बनकर तैयार हो गई है। इसके साथ में चटनी है, हरी मिर्च फ्राई है और ये नाश्ता खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं, एकदम हेल्दी है। ये नाश्ता एक बार खा लिए तो आप बार बार बनाना पसंद करेंगे और ये नाश्ता सुबह या शाम के जल्दबाजी में झटपट से आप बना सकते हैं। इसे खाने पर आपको डोसा का टेस्ट मिलेगा, तो ज़रूर से ट्राई करिएगा। अक्सर हम डोसा बनाते हैं तो चावल को घंटों भिगोना पड़ता है, इसे ना तो भिगोना है ना ज़्यादा लंबे समय तक रखना है, तो ज़रूर से ट्राई करिएगा। तो कैसी लगी आज की हमारी रेसिपी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सपोर्ट ज़रूर से करिएगा, ताकि हमारी आने वाली नई नई रेसिपी का वीडियो आप लोग को मिलती रहे। फिर कल मैं दूसरी नई रेसिपी लेकर के आऊँगी। धन्यवाद।